अक्सर हमारे काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं रिएक्टिव पावर और पावर फैक्टर को लेकर। हम हमेशा कंफ्यूज से रहते हैं कि सोर्स का पावर फैक्टर और लोड के पावर फैक्टर से हम कैसे डिसाइड करें कि अगर सोर्स इस पर्टिकुलर पावर फैक्टर पे काम कर रहा है तो वो इस टाइप का रिएक्टिव पावर डिलीवर कर रहा है, या अगर लोड का पावर फैक्टर ये है, लैगिंग रिएक्टिव लैगिंग उसका पावर फैक्टर है तो वो इस टाइप का रिएक्टिव पावर एब्जॉर्ब कर रहा है, या lagging reactive power deliver absorb. हम हमेशा इसमें परेशान रहते हैं। और ख़ासकर मैं आपको बताऊं तो पावर सिस्टम, पावर सिस्टम में हमें ये सबसे ज़्यादा परेशानी हमें फील होती है। ठीक है, तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। तो पावर फैक्टर को समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि जो पावर फैक्टर है उसकी हम बात करते क्यों हैं। तो गाइस क्या होता है कि जब हमारा सिस्टम एसी सिस्टम होता है तो एसी सिस्टम में फ्रिक्वेंसी होती है। ऐसे केस में अगर मैं एक सिंक्रोनस जनरेटर लूं तो सिंक्रोनस जनरेटर के साथ अगर मैं कोई भी लोड कनेक्ट करता हूं, यहां पर सपोज मैं लैगिंग लोड कनेक्ट कर दूं, सपोज मैं यहां पर lagging load RL load connect कर दूं, मतलब कोई इंडक्शन मशीन में इंडक्शन मोटर कनेक्ट कर दूं या कोई आरसी लोड कनेक्ट कर दूं, तो ऐसे केस में बात आती है पावर फैक्टर की। क्यों आती है पावर फैक्टर की बात? देखो क्या होता है कि जब यहां पर आप कोई ऐसा लोड कनेक्ट करोगे और हमारा अगर सप्लाई हमारी कैसी है, अल्टरनेटिंग है जिसमें फ्रिक्वेंसी है, फ्रिक्वेंसी हमारी इंडिया में कितनी है, 50 हर्ट्ज है। अगर उसमें फ्रिक्वेंसी और आपने एक ऐसा लोड कनेक्ट किया जिसमें कॉइल्स हैं, कोई अब कॉइल्स कहाँ नहीं है भाई, हमारे घर में जितने भी लोड्स होते हैं उसमें से मोस्टली लोड सारे के सारे लैगिंग लोड ही होते हैं। सीलिंग फैन देख लो, कूलर, फ्रिज, एसी, इसके अलावा वाटर पंप, जहां पर भी मोटर्स हैं, जहां पर भी कॉइल्स हैं, वो सब लैगिंग लोड हैं। और जैसे ही हम लैगिंग लोड कनेक्ट करते हैं तो बाद में हमें हम क्या करते हैं कि वोल्टेज और करंट को देखते हैं कि कितने वोल्टेज पे कितना करंट यहां से जा रहा है, कि भाई इतनी वोल्टेज पे इतना करंट यहां से जा रहा है। हम वोल्टेज की आरएमएस वैल्यू, करंट की आरएमएस वैल्यू वोल्ट मीटर या मीटर से हम मेजर करते हैं, उसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमें पता लगता है अच्छा इतना पावर हम भेज रहे हैं। फिर जब हम लोड पर वोल्ट मीटर कनेक्ट करते हैं तब हमें पता लगता है कि जितना पावर हम भेज रहे हैं एक्चुअली में उतना पावर तो जा ही नहीं रहा है। भेज हम सपोज भेज हम 20 केवीए रही हैं, 20 केवीए अगर हम पावर जा रही है तो 20 केवीए पावर यूज ही नहीं हो रही है, वो 15 यूज हो रही है, 15 केवीए, 15 वहाँ पे रीडिंग आ रही है, 15 वॉट ये मतलब उसके अंदर रीडिंग आ रही है। तो ऐसा क्यों, जितना पावर हम भेज रहे हैं उतना पावर यूज क्यों नहीं हो रहा है? जब ये सब कंसेप्ट आया तो वहीं से ही रिएक्टिव पावर की बात होनी स्टार्ट हुई। इसका मतलब जब यहां पर करंट की वैल्यू और वोल्टेज की वैल्यू को मल्टीप्लाई किया गया और देखा गया कि ये है टोटल पावर जो यहां से जा रहा है, जो एक अल्टरनेटर पावर को भेज रहा है और लोड उस पावर को रिसीव कर रहा है। लेकिन जब लोड का हम देखते हैं कि कितना पावर एक लोड ने यूज किया तो वो पावर कम आ रहा है, और उन लोड्स में कम आ रहा है जो लैगिंग टाइप के लोड्स हैं, जिनमें कॉइल्स हैं, मोटर्स हैं, उसमें वो वैल्यू कम आ रही है। इसका मतलब लग तो रहा है कि हम इतना भेज रहे हैं बट उतना पहुंच नहीं रहा है।
ठीक है, यहां से लग रहा है हमें कि इतना भेज रहे हैं, but it is not real. यहां की पावर जो जा रही है, but actually that is not, actually that power is not the actual power, real power. Real में जो पावर यूज हो रही है वो अलग है, वो इससे कम आ रही है। इसका मतलब जरूर यहां से जो ये एक्स्ट्रा पावर आ रही है जो वहां जा रही है वो इसको यूज नहीं कर रहा है, ठीक है ना। जरूर, अब ऐसा तो है नहीं कि भाई पावर यहां से यहां जा रही है, उधर कम पहुंच रही है, तो यहां से जो एक्स्ट्रा पावर के बीच में कहीं हवा में थोड़ी ना उड़ गई पावर। अगर पावर कुछ एक्स्ट्रा इसके पास गई है लेकिन फिर ये यूज भी नहीं कर रहा है, तो इस पावर को ये क्या, क्या कर रहा है इस पावर का? ऐसा थोड़ा ना कि हवा में उड़ा दे रहा है। इसका मतलब क्या हो, जो एक्स्ट्रा पावर जा रही है यूज भी नहीं हो रही है, तो फिर वो कहां गई? वो इसने वापस कर दी। वो इसने क्या कर दिया? वापस कर दिया, उस पावर को वापस सिस्टम को भेज दिया। ऐसे ही तो बोलना पड़ेगा, क्योंकि भाई एनर्जी ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर कुछ ऐसे जा रहा है एक्स्ट्रा पावर तो इसका मतलब वापस लौट के भी आए, आ रहा है। उसी को ही हमने नाम दिया रिएक्टिव पावर, ठीक है, that is the reactive power. जो एक सो, एक लोड ने ली तो जरूर उस टाइप की पावर, लेकिन अपने पास रखी नहीं, उसको यूज नहीं किया, वापस सिस्टम में भेज दिया, और उसी पावर के कारण यहाँ का जो वोल्टेज और करंट का मल्टीप्लिकेशन ज्यादा आ रहा था और जो यहाँ पे पावर यूज हो रही थी वो कम हो रही थी। तो इसका मतलब यहाँ का पावर लगता है कि रियल है, but it is not real. इस टर्म को बोलते हैं एपेरेंट। एपेरेंट का मतलब ही यही है कि कोई चीज लगे कि वो रियल है, बट वो रियल हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? एपेरेंट, ठीक है। अब सपोज कोई ऐसा लोड हम कनेक्ट कर रहे हैं कि यहां का वोल्टेज और करंट का मल्टीप्लिकेशन इधर के और उधर के बराबर आ रहा है, तो ऐसा कभी आ भी जाता है, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्या किया कि जितना टोटल पावर हम यहां से भेज रहे हैं और जितना पावर लोड उसको रिसीव कर रहा है, उसको हमने, उसके लिए हमने क्या किया, उस लोड की पावर को निकालने के लिए टोटल पावर से वो लोड कितना पावर यूज करेगा, टोटल पावर से निकालने के लिए हमने एक फैक्टर बनाया जिसको जब हम टोटल पावर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक्चुअल पावर मिल जाता है जो लोड ने एक्चुअली में यूज कर लिया, यूटिलाइज कर लिया। That is the active power, ठीक है। सो पावर फैक्टर क्या है? एक तरह का फैक्टर है जो वोल्टेज और करंट, जो टोटल पावर जा रहा है उसके साथ ये फैक्टर मल्टीप्लाई होगा और हमें बताएगा कि इतना पावर सोर्स ने लोड को दे दिया है और वापस नहीं आएगा वो, ठीक है। और जब भी रिएक्टिव पावर एक सोर्स डिलीवर करता है, अल्टरनेटर एक्टिव रिएक्टिव दोनों तरह की पावर डिलीवर कर सकता है, ठीक है। अब अगर अब अगर हमारा ये अल्टरनेटर जिस टाइप की रिएक्टिव पावर डिलीवर करता है, सपोज इसके साथ एक ऐसा लोड लगा हुआ है कि उस लोड ने जब पावर लिया तो उसके बाद में उसने करंट को लैग करवा दिया, और एक ऐसे भी टाइप का लोड है जो जैसे ही पावर एब्जॉर्ब करता है, जैसे ही पावर वो, जैसे ही करंट उसमें फ्लो करता है तो करंट लीड हो जाता है या वोल्टेज लैग हो जाता है। तो उस बेसिस पे हमने ये, ये बोला कि हमेशा जब करंट और वोल्टेज के बीच में जब भी एंगल की बात होगी, जब भी एंगल उसके बदल जाएँगे, जब वो आपस में सेम फेज में नहीं रहेंगे, तब बात होती है किसकी, रिएक्टिव पावर की। मतलब कोई ना कोई है जो वहाँ से करंट या वोल्टेज को पकड़ रहा है। इंडक्टर की energy half L I square होती है, तो इसका मतलब इंडक्टर का जो एनर्जी है वो जुड़ा हुआ है करंट के साथ, करंट को पकड़ के करंट को लैग करवा देता है। कैपेसिटर की एनर्जी हाफ सी वी स्क्वायर, तो कैपेसिट अगर हमारे लोड के अंदर कैपेसिटिव टाइप का नेचर है तो वो तुरंत वोल्टेज को पकड़ेगा, करंट को लीड करवा देगा। ठीक है, तो ऐसे केस में एक ऐसी एनर्जी है जो जाती है और वापस लौट के आ जाती है। तो इसीलिए अब हमने रिएक्टिव पावर के साथ में एक और टर्म जोड़ा, लैग या लीड। क्यों जोड़ा? क्योंकि देखो अब ये है ना कि भाई इंडक्टर अगर रिएक्टिव पावर लेता है तो वो करंट को लैग करवाता है, कैपेसिटर जब रिएक्टिव पावर लेता है तो वो वोल्टेज को लीड, वोल्टेज को लैग करवाता है, मतलब करंट को लीड करवाता है। ठीक है, तो इसीलिए अब हमें यह बोलना पड़ेगा कि भाई जो इंडक्टिव टाइप के लोड हैं ये करंट को लैग करवाते हैं, तो हमने करंट को रेफरेंस रख लिया, करंट को हमने क्या रेफरेंस रख लिया। हमने ये बोला कि अगर करंट को लैग करवाए, अगर कोई भी ऐसा लोड है जो करंट को लैग करवाएगा तो वो कैसी रिएक्टिव पावर ले रहा है, वो कैसी रिएक्टिव पावर ले रहा है, लैगिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है, लैगिंग वॉर, क्योंकि रिएक्टिव पावर की यूनिट होती है वॉर। अगर कैपेसिटिव टाइप का लोड है, उसमें कैपेसिटिव टाइप का नेचर है, तो ऐसे कैपेसिटर सपोज लगा हुआ है, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो करंट है वो लीड, करंट को रेफरेंस मानना है, तो वो जब रिएक्टिव पावर लेता है तो वो करंट को लीड करवाता है, तो हमने बोल दिया लीडिंग रिएक्टिव पावर। तो अब यहां से रिएक्टिव पावर ये कैसे ले रहा है उस बेसिस पे ही हमें समझ में आ जाता है कि लोड कैसा है। अगर आपको ये बोल दिया जाए कि एक ऐसा लोड लगा हुआ है जो लैगिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है, तो इसका मतलब आप उसमें ये बोल सकते हो कि वो लोड लैगिंग टाइप का लोड है, या उसमें अगर लीडिंग नेचर है भी सही ना, तो लैगिंग वाला ज्यादा डोमिनेट कर रहा है। ठीक है, लैगिंग मतलब कॉइल वाइल लगी हुई है, मतलब तभी वो लैगिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है। और अगर कोई लीडिंग टाइप का रिएक्टिव पावर ले रहा है तो आप समझ जाओगे कि अच्छा ये लोड लीडिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है, इसका मतलब जरूर कुछ कैपेसिटिव टाइप का कुछ होगा, कैपेसिटेंस वाली प्रॉपर्टी इसमें रही होगी।
बात समझ में आई? तो अब हमने फिर ये भी देखा कि भाई मोस्टली अगर देखा जाए तो हर तरफ जो रिएक्टिव पावर है वो एक लोड के बेसिस पे देखे जाए तो वो लैगिंग ही है। भाई कौन से ऐसे लोड होते हैं जो लीडिंग रिएक्टिव पावर लेते हैं, वो कॉमन तो नहीं है, जनरली, जनरली कैपेसिटर ही होती हैं या, या कैपेसिटर बैंक होते हैं, ठीक है। आप अपने घरों में देखते हैं हम सब, सब लैगिंग टाइप के लोड हैं। तो इसीलिए बाय डिफॉल्ट हम हमेशा, हमने जब भी रिएक्टिव पावर बोलते हैं कि रिएक्टिव पावर एब्जॉर्ब हो रही है, रिएक्टिव पावर डिलीवर हो रही है, तो हम उसको by default lagging reactive power ही मानते हैं। तो इसलिए अब रिएक्टिव पावर के आगे हमें लैग बाय डिफॉल्ट आप जोड़ दो, ठीक है, स्पेशली फॉर गेट, ठीक है। लैगिंग रिएक्टिव पावर के आगे बाय डिफॉल्ट, रिएक्टिव पावर के आगे लैग बाय डिफॉल्ट आप लैगिंग वाला वर्ड जोड़ दो। रिएक्टिव पावर जब भी एब्जॉर्ब की बात आएगी, डिलीवर की बात आएगी, तो वो कौन सी रिएक्टिव पावर होगी, वो लैगिंग टाइप की रिएक्टिव पावर ही होगी। सिंपल है, ठीक है। रिएक्टिव पावर जब आ, होती है, यूज रिएक्टिव पावर की जब बात होती है या जब हमारा लोड रिएक्टिव पावर की डिमांड करता है, ऐसे केस में ही फिर हमें पावर फैक्टर की बात करनी पड़ती है। ऐसे केस में ही यहाँ से जो पावर जा रही होती है उतनी पावर यहाँ पे पहुँच नहीं, और, मतलब पहुँच मतलब यूटिलाइज नहीं हो रही होती है, तभी हम पावर फैक्टर की बात करते हैं। तो अब हमें पावर फैक्टर के साथ भी टर्म जोड़नी पड़ेगी, लैगिंग या लीडिंग, ताकि पता तो लगे कि अच्छा इस लोड का ये पावर फैक्टर है तो इसका मतलब ये इस टाइप का रिएक्टिव पावर लेगा। क्योंकि जब भी हम पावर फैक्टर की बात करेंगे तब हम रिएक्टिव, रिएक्टिव पावर की तो बात करेंगे ही करेंगे, क्योंकि अगर हमारा लोड रिएक्टिव पावर ले ही नहीं रहा है तो हम पावर फैक्टर की क्यों बात करेंगे। तब तो जितनी जा रही है उतनी एक्चुअली में यूज भी हो रही है। हम पावर फैक्टर की बात तभी करेंगे ना जब जितनी हम पावर भेज रही हैं, जितनी पावर जा रही है उतनी यूज नहीं हो रही है। अब इस टाइप के भी दो नेचर के लोड हैं, लैगिंग भी है, लीडिंग भी है, सॉरी इंडक्टिव भी है, कैपेसिटिव भी है। तो हमने, हमें फिर अब पावर फैक्टर के साथ भी लैग या लीड टर्म को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने फिर अब क्या बोला कि अगर कोई लोड लैगिंग टाइप का रिएक्टिव पावर ले रहा है, ध्यान से सुनना, ले रहा है, क्यों? क्योंकि एक लोड का जो नेचर है वो लेने से है, ठीक है। एक लोड बाय डिफॉल्ट एब्जॉर्ब करेगा, नाम ही उसका है लोड, ठीक है, जो किसी के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो एक लोड के लिए हमेशा चीज लेने से हम डिसाइड करेंगे। तो अगर एक लोड जिस टाइप का रिएक्टिव पावर ले रहा है उसका पावर फैक्टर वही होगा, उसके पावर फैक्टर के आगे हम लैग उस टाइप का लगाएँगे, लैगिंग रिएक्टिव पावर वाला। जैसे ये लैगिंग वॉर ले रहा है तो इसका पावर फैक्टर बोलेंगे कि इसका पावर फैक्टर लैगिंग है। अगर कैपेसिटिव टाइप का लोड है तो हम ये बोलेंगे कि इसका जो पावर फैक्टर है वो लीडिंग है।
अब अगर किसी भी लोड के आगे लगा लिखा हुआ है कि इस लोड का पावर फैक्टर इतना है, पॉइंट एट है, पॉइंट सेवन है, पॉइंट सिक्स है, लेकिन तो आप ये भी तो बोलो कि भाई पॉइंट सिक्स है तो सही, लेकिन लैगिंग या लीडिंग, लैगिंग है या लीडिंग है। तो जैसे ही बोल दिया गया कि लैगिंग है तो अब आपको पता है कि वो लैगिंग रिएक्टिव पावर उसको चाहिए। अगर उसके आगे लिखा हुआ है कि लीडिंग है तो इसका मतलब उसको लीडिंग टाइप का रिएक्टिव पावर चाहिए। और साथ में एक चीज आपको ये भी पता है कि ये जो रिएक्टिव पावर है वो एक्चुअली में यूज नहीं हो रही है। अगर यूज हो ही रही होती तो ऐसा क्यों पावर फैक्टर वाली फिर बात ही नहीं आती। कोई चीज जितनी भेजी गई उतनी नहीं पहुंची, उसे कमी पहुंची है, तो इसके साथ मतलब कुछ ना कुछ उसके साथ हम एक टर्म मल्टीप्लाई कर रहे हैं जो ऑब्वियस ही बात है कि लेस देन वन ही होगी, उसी को ही हम पावर फैक्टर बोल रहे हैं। ठीक है, तो पावर फैक्टर हमें यह बता देगा कि किस नेचर का लोड है और वो किस टाइप का रिएक्टिव पावर यूज कर रहा है। रिएक्टिव पावर यूज नहीं हो रही है, एक सोर्स से लोड, लोड से सोर्स फ्लो करेगी, तो ऐसे केस में अगर कोई लोड लैगिंग रिएक्टिव पावर की डिमांड करता है तो वो बदले में लीडिंग रिएक्टिव पावर देगा भी सही। ठीक है, तो लैगिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है, अगर ये हमारा लोड लैगिंग रिएक्टिव पावर दे रहा, ले रहा है तो ये लीडिंग रिएक्टिव पावर सप्लाई करेगा। सप्लाई कैसे करेगा? लीडिंग वोर। क्यों करेगा? अरे यूज नहीं हुई ना, तभी तो हमने, हम पावर फैक्टर का कंसेप्ट लेके आए। अब एनर्जी यहाँ पे आई है, यूज नहीं हुई है, तो मतलब वापस जाएगी। अब जो वापस जाएगी वो कौन सी जाएगी? लीडिंग जाएगी। ठीक है, और अगर कोई लीडिंग, लीडिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है, अब देखो फिर से मैं आपको बता चुका हूं कि लीडिंग और लैगिंग रिएक्टिव पावर करंट से डिसाइड हो जाता है कि कौन सा लोड किस टाइप का रिएक्टिव पावर लेके करंट को लैग करवाता है या करंट को लीड करवाता है। ठीक है, अब देखो अगर हम लीडिंग पावर फैक्टर की बात करें तो अगर ये, अ, लीडिंग रिएक्टिव पावर ले रहा है तो ये सप्लाई कैसे करेगा? लैगिंग वोर सप्लाई करेगा। तो यहां से हमें यह चीज समझ में आ जाती है कि पावर फैक्टर की बात कब होगी। पावर फैक्टर पूरी तरीके से डिपेंड किसके लिए करता है? लोड के ऊपर। तो इसलिए इसका मतलब पावर फैक्टर डिफाइन किसके लिए होता है? लोड के लिए डिफाइन होता है। अरे जब लोड, सब कुछ लोड के ऊपर तो डिपेंड कर रही है, अगर लोड के अंदर कोई ऐसा एलिमेंट है ही नहीं जो एनर्जी को स्टोर करे और ताकि उसका बाद में रिट्रीवल हो, ऐसा कोई एलिमेंट ही नहीं है, प्योरली रेसिस्टिव लोड है, तो हम पावर फैक्टर की बात क्यों करेंगे? ऐसे थोड़ा ना है कि एक हम, हमारे पास रिएक्टिव पावर है और एक लोड रेसिस्टिव है तो वो जबरदस्ती रिएक्टिव पावर ले लेगा।
रिएक्टिव पावर लोड के अंदर उस टाइप का एलिमेंट होना चाहिए तब जाकर वो रिएक्टिव पावर लेगा, अदरवाइज जबरदस्ती उसको नहीं दे सकते। तो इसका मतलब जो पावर फैक्टर है वो एक लोड के लिए डिफाइंड होता है। पावर फैक्टर किसके लिए डिफाइन होता है? पावर फैक्टर जो टर्म है वो लोड के लिए डिफाइन होती है। बात समझ में आई? तो अब यहां से हमें यह समझ में आ जाता है कि पावर फैक्टर की बात होगी कब, और दूसरा पावर फैक्टर डिपेंड करता है लोड के ऊपर, और तीसरा पावर फैक्टर के आगे लैग या लीड का जो वर्ड हम लगाते हैं, लैगिंग पावर फैक्टर या लीडिंग पावर फैक्टर, तो ऐसे केस में हमें समझ जाना चाहिए कि किस टाइप का लोड है। ठीक है, तो यहां पर आपने देखा होगा कि पावर फैक्टर को हमने जब पावर फैक्टर के आगे लैग लिखा या रिएक्टिव पावर के आगे हमने लैगिंग रिएक्टिव पावर लिखा, ये किस बेसिस पे लिखा? लेने के बेसिस पे लिखा कि जो हमारा लोड है वो किस टाइप का रिएक्टिव पावर ले रहा है, उस बेसिस पे लिखा। ठीक है, क्योंकि एक लोड का काम ही है उसको कोई चीज एब्जॉर्ब करनी है। अगर एक लोड डिलीवर कर रहा है तो फिर उसको हम लोड क्यों बोलेंगे? एक्टिव एलिमेंट थोड़ी ना है, लोड हमारा पैसिव एलिमेंट है। ठीक है, बट अगर हम एक सोर्स की बात करें तो सोर्स बाय सोर्स का क्या बाय नेचर क्या है उसका, उसको डिलीवरी करनी है, इसलिए तो उसको सोर्स बोला जा रहा है, वो डिलीवर कर रहा है। तो इसीलिए यहां पर ये सब चीजें हम डिलीवरी से डिसाइड करेंगे। यहां पर एक अल्टरनेटर के लिए, एक अल्टरनेटर किस पावर फैक्टर पे वर्क कर रहा है, एक अल्टरनेटर किस टाइप का रिएक्टिव पावर डिलीवर कर रहा है, ये सब चीजें कैसे डिसाइड होंगी? ये सब चीजें डिसाइड होंगी इसकी डिलीवरी से, ना कि ये एब्जॉर्प्शन से। ठीक है, क्योंकि ये एक सोर्स है। तो अब अगर एक alternator lagging reactive power deliver कर रहा है, अब अगर एक alternator lagging reactive power deliver कर रहा है तो ऐसे केस में इसका पावर फैक्टर क्या होगा? लैगिंग पावर फैक्टर होगा। ठीक है, इसका पावर फैक्टर कैसा होगा? लैगिंग पावर फैक्टर होगा। और अगर ये एब्जॉर्ब कर रहा है, अगर सपोज ये लैगिंग रिएक्टिव पावर एब्जॉर्ब कर रहा है, तो लैगिंग एब्जॉर्ब कब करेगा? जब लीडिंग देगा ना। तो लैगिंग का एब्जॉर्ब करना हम ये बोल सकते हैं कि जब ये लीडिंग रिएक्टिव पावर देगा, जब ये लीडिंग रिएक्टिव पावर देगा तब इसका पावर फैक्टर कैसा होगा? लीडिंग होगा। तो अब इस बात में तो कंफ्यूजन होगी ही नहीं कि एक अल्टरनेटर का पावर फैक्टर, एक लोड का पावर फैक्टर के आगे जो ये लैग या लीड लिखा होता है, तो इसको आपको किस तरीके से समझना है, एब्जॉर्ब या डिलीवरी। ठीक है, हमेशा याद रखना रिएक्टिव पावर के आगे रिएक्टिव पावर बाय डिफॉल्ट हम लैगिंग के लिए बोलते हैं, और लैगिंग रिएक्टिव पावर एब्जॉर्ब जब एब्जॉर्प्शन की बात आ रही है तो वो किस टाइप का लोड करेगा, इंडक्टिव टाइप का लोड करेगा और उससे उसका पावर फैक्टर डिसाइड होगा। फिर पावर फैक्टर के आगे लैगिंग या लीडिंग उसके लेने से डिसाइड होगा, और यहाँ पर पावर फैक्टर इसका लैगिंग या लीडिंग इसके देने से डिसाइड होगा। बात समझ में आई? तो इसीलिए एक अल्टरनेटर का पावर फैक्टर देखकर आप बता सकते हो कि इस अल्टरनेटर के साथ किस टाइप के लोड कनेक्टेड है। ये अल्टरनेटर के साथ जो लोड कनेक्टेड है, क्या वो कैपेसिटिव टाइप की हैं, क्या वो इंडक्टिव टाइप की हैं, क्या वो प्योरली रेसिस्टिव टाइप के हैं। ठीक है, दूसरी बात आती है एक बस बार की। इनफाइनाइट बस बार के साथ अगर हम अल्टरनेटर को कनेक्ट कर देते हैं, और करते भी हैं, इनफाइनाइट बस बार के साथ ही कनेक्ट करते हैं, ऐसे केस में एक्टिव पावर फिक्स हो जाती है और रिएक्टिव पावर का कंट्रोल एक्साइटेशन को चेंज करने से हम कर सकते हैं। ठीक है, उसकी बात मैं इस वीडियो में नहीं करने वाला, वो किसी दूसरे वीडियो में करूंगा। और जैसे कि आपने देखा होगा ना, आई आर्मेचर का करंट, आई ए आर्मेचर करंट और फील्ड वाइंडिंग का करंट का जो ग्राफ होता है वो इस तरह का बनता है। तो यहां पर भी आप देख सकते हो कि जब आप फील्ड वाइंडिंग को बहुत ज्यादा एक्साइट करते हो ना, तो ऐसे केस में अल्टरनेटर का पावर फैक्टर लैगिंग होता है, और जब बहुत कम एक्साइट करते हो तो लीडिंग होता है। और जब एक नॉर्मल सी रेंज पर अल्टरनेटर का पावर फैक्टर जब कैसा होता है, यूनिटी, इस वाले पॉइंट पर अल्टरनेटर का पावर फैक्टर जब यूनिटी होता है, तब उसकी जो करंट, करंट होती है वो बहुत ही कम वैल्यू की होती है। यहां पर एक्टिव पावर फिक्स है, एक active power fix P constant कर दिया। अगर एक एक्टिव पावर मैं फिक्स कर दूं तो अगर पावर फैक्टर कम होता है तो ऐसे केस में आर्मेचर में करंट बहुत कम होती है। इसका मतलब क्या हो रहा है भाई, जितना भेजा जा रहा है, जितना यहां से भेजा जा रहा है वो सारा यूज हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं है बीच में जो बीच में घूम रहा है, तो जो वो घूम रहा है उसके लिए भी तो एक्स्ट्रा करंट जाती है। जो घूमेगा, चाहे वो लैग वाला ले हो चाहे वो लीड वाला हो, जो बीच में घूमता है वो जो पावर होती है उसके लिए भी तो कुछ एक्स्ट्रा करंट जाएगी यहां से, उसके कारण आर्मेचर की करंट बढ़ती है। इसलिए कहते हैं कि पावर फैक्टर जितना अच्छा होगा, जितना वन के आसपास होता है, उतनी ही करंट जो होती है वो कम जारी होती है हमारी। एक पर्टिकुलर एक्टिव पावर के लिए करंट की वैल्यू कम होती है, लॉसेस कम होते हैं। बात समझ में आई? बट एक अल्टरनेटर का जो पावर फैक्टर जो होता है उसको हम लैगिंग पावर फैक्टर पर ही ऑपरेट करवाते हैं। ये किसी दूसरे वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। अल्टरनेटर के लिए ये नहीं देखते कि भाई वो उसको यूनिटी पे चलाना है, अल्टरनेटर को हम लैगिंग पावर फैक्टर पर ही चलाते हैं, बट ये किसी डिफरेंट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये जो टर्म है ये समझ में आई होगी, लैगिंग लीडिंग पावर फैक्टर और रिएक्टिव पावर के बीच में। और खासकर जो हम साइन की बात करते हैं ना कि भाई क्यू प्लस कब आएगा माइनस कब आएगा, तो बस इस चीज को भी आप याद रखना। ठीक है, बस एक ही चीज याद रखना कि अगर क्यू की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है एक सोर्स के लिए तो ये लैगिंग वॉर डिलीवर कर रहा है, ठीक है। पॉजिटिव साइन इसमें लैगिंग वॉर डिलीवरी से होता है। और अगर एक लोड के लिए Q की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो इसका मतलब वो लैगिंग वॉर उसको चाहिए, एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। बाकी अगर साइन उल्टा करोगे तो लैग को लीड कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो जितने भी टर्म्स है ये I hope आपको क्लियर हो गए होंगे, और कुछ एक्स्ट्रा सीखने को मिला हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। और GATE ACADEMY के पेड कोर्सेज से जुड़ने के लिए, और अभी अगर मैं आपको बताऊं जो गेट एंड ईएससी के लिए हमारा जो प्रतिज्ञा बैच है वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है, तो आप उस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। अगर आप GATE 2023 या 24 के लिए अगर आप जा रहे हो, काफ़ी सारे बेनिफिट्स उसमें इंक्लूडेड हैं। उसके लिए आप gate academy dot co dot in website पर जाकर लॉगिन करके देख सकते हो उसके बेनिफिट्स के बारे में, ठीक है। तो बाकी फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक की हम बात करते हैं। Thank you.